ओके, तो आज हमारे पास यहाँ पे आ गया है बोट का Airdopes 190 gaming TWS। मैंने इसको अमेज़न से खरीद लिया था। चलिए जल्दी से इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। ये है boAt Airdopes 190 का बॉक्स, इसे मैंने अमेज़न से बाई किया था। यहाँ पे जल्दी से इसको ओपन कर लेते हैं। तो बॉक्स खोलते ही सबसे पहले यहाँ पे आपको TWS देखने को मिलता है। साथ में ये है यहाँ पे यूजर मैनुअल, वारंटी गाइड और इनका एक प्रोडक्ट पैम्फलेट, बोट हेड का स्टिकर दिया गया है। साथ में एक USB type सी का केबल दिया गया है चार्जिंग के लिए और यहाँ पे एक्स्ट्रा ईयर टिप्स दिए गए हैं। तो बोट का ये जो Airdopes 190 है ये मैंने अमेज़न से खरीदा था तेरह सौ रुपये का, लेकिन आपको ये जो है और भी सस्ते प्राइस में मिल सकता है अगर आप यूज़ करते हैं कैश करो एप्लीकेशन को। यहाँ पे आपको कैश करो एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, नीचे दिए गए हैं डिस्क्रिप्शन में लिंक से, वहाँ से आप डाउनलोड करके आप सिंपली एप्लीकेशन को जो है इंस्टॉल करने के बाद ओपन करके यहाँ पे जो है आपको जो भी वेबसाइट पे खरीदना है, जैसे कि यहाँ पे है अमेज़ॉन, यहाँ पे आपको सिंपली अमेज़ॉन पे क्लिक करना है। तो ये जो है आपको रीडायरेक्ट कर देगा अमेज़ॉन के अंदर और उसके बाद वहाँ पे जा कर के आपको अमेज़ॉन का अकाउंट लॉगिन कर लेना है और यहाँ पे आपको खरीद लेना है आपका Airdopes 190। यहाँ पे आपको जो है काफ़ी अच्छा कैशबैक मिल जाएगा और ये जो कैशबैक है ये सब आपका यहाँ पे कैश करो के वॉलेट में आकर के जो है जमा हो जाता है। और सबसे बढ़िया बात मुझे ये लगता है कि यहाँ पे आप इस कैशबैक को जो है अपने बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफर कर सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। और एक धमाकेदार बात यह है कि यहाँ पे आप मेरा कूपन TU25 use कर सकते हैं extra twenty five rupees bonus cashback के लिए। तो जाइए जल्दी से, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और पाइए हजारों कैशबैक कैश करो के थ्रू। तो ये है boAt Airdopes 190। यहाँ पे आप देख सकते हैं काफी तगड़ा डिजाइन है, बहुत ही ज्यादा गेमिंग वाइब्स है। यहाँ पे आप देख सकते हैं किस प्रकार का आपको साइड में डिजाइन देखने को मिलता है। ये डिजाइन जो है यहाँ पे पूरे ईयरबड के ऊपर अच्छे तरीके से कंटिन्यूएशन में दिया गया है, काफी अच्छा डिजाइन है। और ढक्कन आप देख सकते हैं यहाँ पे कहाँ से खुलता है, ये आप देख सकते हैं ढक्कन कुछ इस प्रकार से खुलता है और अंदर की तरफ ये आप देख सकते हैं शानदार लाइट इफेक्ट्स देखने को मिलते हैं, आरजीबी लाइट इफेक्ट्स जो कि बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगते हैं देखने में। और एक गेमर को जो है आरजीबी कितना पसंद है वो मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे ईयरबड्स को निकाल लेते हैं बाहर जल्दी से। ईयरबड जो है काफ़ी बढ़िया डिज़ाइन के साथ आते हैं, लेकिन एक बात बता दूं यहाँ पे जो है पूरा ईयरबड यहाँ पे प्लास्टिक का बना हुआ है। बात करूँ ईयरबड्स की तो यहाँ पे आपको ये आरजीबी लाइट देखने को मिलता है दोनों ही ईयरबड के। पहन करके देखते हैं कितना कंफर्टेबल है। ओके, तो डेफिनेटली बहुत ही अच्छा खासा कंफर्टेबल TWS मुझे ये लगा है, लेकिन यहाँ पे जो है इतना अच्छी फिटिंग नहीं मिल रही है, तो डेफिनेटली आप इसको जिम में तो यूज़ नहीं कर पाओगे हैवी वर्कआउट्स के दौरान, लेकिन यहाँ पे जो है आप इसे गेमिंग के लिए डेफिनेटली यूज़ कर सकते हैं घंटों घंटों तक, क्योंकि यहाँ पे बहुत ही कंफर्टेबल है। कनेक्टिविटी की बात करूँ तो यहाँ पे आपको ब्लूटूथ 5.3 थ्री मिलता है। इसको Phone के साथ कनेक्ट करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पे इसका ढक्कन खोलना है और आपका यहाँ पे ब्लूटूथ के अंदर स्कैन कर लेना है। तो यहाँ पे आपको Airdopes 190 देखने को मिल जाएगा। पेयर कर लूंगा मैं यहाँ पे। बॉक्स से बाहर निकालते ही यहाँ पे 100% बैटरी ऑलरेडी चार्ज किया हुआ था। बात करूँ कोडेक की तो यहाँ पे आपको AAC तक का कोडेक दिया गया है। इसमें आपको 10 mm के ड्राइवर्स मिल जाते हैं। ओके, तो यहाँ पे जो है मैंने इसमें अच्छे खासे गाने सुन लिए हैं और यहाँ पे जो है मुझे इसकी साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी लगी है। बेस जो है वो काफ़ी तगड़ा है, बूमी बेस है। साथ में यहाँ पे आपको जो है क्लैरिटी भी काफ़ी अच्छी मिलती है, तो डेफिनेटली गेमिंग के अंदर काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा आपको ये। और वहीं पे यहाँ पे जो है आपको काफ़ी अच्छे फुट स्टेप्स, काफ़ी अच्छे तरीके से बॉम्ब वगैरह कहाँ पे गिर रहा है, कहाँ से एनिमी आ रहा है, कहाँ से गोलियाँ वगैरह जो है चल रही है, ये सारी चीज़ें एकदम अच्छी तरीके से पता चलती हैं, क्योंकि यहाँ पे क्लैरिटी काफ़ी अच्छी है साउंड क्वालिटी के अंदर। और जैसे कि मैंने आपको बताया, मैंने जो है यहाँ पे पबजी खेल करके देखा TDM, तो उसमें जो है मुझे काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस लगी इसकी। डेफिनेटली गेमिंग के लिए आप इसे यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी अच्छी साउंड क्वालिटी आती है इसकी। गाने भी सुन सकते हैं, मूवीज़ भी आप इसमें देख सकते हैं, क्योंकि क्लैरिटी भी अच्छी है, बेस भी अच्छा खासा आपको इसमें मिल जाता है। गेमिंग के लिए जो TWS है काफ़ी तगड़ा निकल करके आता है। फुटस्टेप्स, गोलियों की आवाज़ और यहाँ पे बाकी सारी चीज़ें जो गेमिंग के अंदर मैटर करती हैं, जैसे कि यहाँ पे कौन से साइड से बंदा आ रहा है, कहाँ से गोली आई है और एनिमी ने बॉम्ब थ्रो किया है, उसका आवाज़ यहाँ पे बहुत ही अच्छे तरीके से सुनाई देता है। बहुत ही तगड़ा गेमिंग में जो है आपका ये काम आएगा। डेफिनेटली अगर आप एक गेमर है तो आपको इसकी तरफ देखना चाहिए और इस बजट में मैं कहना चाहूँगा ये TWS जो है गेमिंग के लिए साउंड क्वालिटी के मामले में काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। और ये जो मैंने पबजी के गेम्स खेले, ये सारे यहाँ पे मैंने गेमिंग मोड ऑन करके खेले थे, तो यहाँ पे साउंड क्वालिटी भी अच्छी आ रही थी और साथ में इसमें आपको 50 ms का लो लेटेंसी मिलता है, जो कि बहुत ही तगड़े तरीके से काम करता है। डेफिनेटली यहाँ पे जो है अगर आप एक गेमर हैं, इसको कंसिडर करिए 1200-1300 रुपये के अंडर में, क्योंकि यहाँ पे डेफिनेटली आपको इसमें काफ़ी तगड़ी गेमिंग एक्सपीरियंस मिलने वाली है। लेकिन यार एक छोटा सा बग या फिर एक छोटी सी चीज़ मुझे जो ख़राब लगी है वो है कि यहाँ पे ये ईयरबड्स अभी आप देख सकते हैं केस के अंदर है, लेकिन अभी अगर मैं आपको सुनाऊँ तो यहाँ पे जो है गाने बज रहे हैं। तो यहाँ पे अगर मैं आपको सुनाऊँ, ये देखिए, यहाँ पे आपने जैसे कि सुना, यहाँ पे जो है गाने केस के अंदर ईयरबड्स को डालने के बाद भी यहाँ पे जो है बजते रहते हैं। तो ये थोड़ी सी चीज़ मुझे ख़राब लगी है। लेकिन बात करूँ इसके एक्स्ट्रा फीचर्स की, तो यहाँ पे आपको IPX4 की रेटिंग मिलती है। साथ में जैसे कि मैंने आपको बताया, यहाँ पे आपको गेमिंग मोड भी मिल जाता है 50 ms का। और यहाँ पे आपको जो है ASAP चार्ज टेक्नोलॉजी, जो कि इनका फास्ट चार्जिंग टेक्नोलॉजी है, वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो डेफिनेटली यहाँ पे एक्स्ट्रा फीचर्स के मामले में भी काफ़ी तगड़ा निकल करके आता है boAt Airdopes 190।
और यहाँ पे जो है काफ़ी अच्छी गेमिंग मोड भी आपको दी गई है, जिसके बारे में हमने पहले ही बात कर लिया है। बात करें यहाँ पे बैटरी लाइफ और चार्जिंग की, यहाँ पे आपको केस में 400 सौ की बैटरी मिलती है और बड्स में 40 mAh की। और यहाँ पे बोट वालों ने 30 आवर्स का बैटरी बैकअप क्लेम किया है, जो कि काफ़ी तगड़ा है एक gaming tws होने के बाद भी। मेरे हिसाब से यहाँ पे ये जो है आराम से आपको डेढ़ दिन का बैटरी बैकअप दे देगा अगर आप गेमिंग मोड को ऑफ रखते हैं तो। लेकिन अगर आप यहाँ पे गेमिंग मोड को ऑन रखते हैं तो यहाँ पे आपका एक दिन मतलब 24 आवर्स और यहाँ पे दूसरे दिन का भी एक दो घंटा यहाँ पे ये चल सकता है, मतलब 25 या फिर 26 आवर्स का आपको ये बैटरी बैकअप दे पाएगा गेमिंग मोड के साथ। लेकिन यहाँ पे आपको फास्ट चार्जिंग भी मिलती है, जो कि बोट वाले यहाँ पे एसैप चार्ज टेक्नोलॉजी के नाम से कहते हैं। यहाँ पे अगर आप इसे 10 मिनट चार्ज करते हैं तो आपको 180 मिनट्स का प्लेबैक टाइम मिलेगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से इसकी जो फास्ट चार्जिंग है वो मुझे सबसे ज़्यादा बेहतर लगी है एज़ कंपेयर टू बाकी सारे tws, क्योंकि ये एक gaming tws है। यहाँ पे इसका माइक्रोफोन जो है वो तगड़ा होना ही चाहिए। तो ये रहा आपके सामने इसका एक माइक्रोफोन टेस्टिंग। यहाँ पे आप एक गेमर हैं तो आपको इसका माइक्रोफोन टेस्टिंग ध्यान से सुनना चाहिए और मैं रिकमेंड करूँगा कि यहाँ पे ईयरफोन्स लगा के आप इस वाले पार्ट को सुने ध्यान से, क्योंकि यहाँ पे माइक्रोफोन जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है गेमिंग के वक्त और साथ ही साथ कॉलिंग के वक्त भी। तो ये रहा माइक्रोफोन टेस्टिंग।
तो अभी भी जो आवाज़ सुने वो यहाँ पर रिकॉर्ड हो रहा है बोट के airdopes 190 के माइक्रोफोन से। यहाँ पे जो है मैंने इसको रिकॉर्ड किया है फैन के नीचे बैठ करके। तो यहाँ पे आपको सुनना है और जज करना है कि किस प्रकार का आपको साउंड क्वालिटी मिल रही है, फैन के नीचे आपको कितना आवाज़ आ रहा है, मेरा आवाज़ कैसे आ रहा है, नॉइज़ कैसे आ रहा है। और साथ में यहाँ पे जो है एसी भी मैंने ऑन कर लिया है, तो यहाँ पे कंप्रेसर के साइड में बैठा हूँ मैं एसी के। तो आपको कैसी आवाज़ आ रही है मेरी और क्लैरिटी कैसी है आवाज़ की, क्योंकि यहाँ पे गेमिंग के लिए क्या जो है आपको यहाँ पे ये tws use करना है, तो डेफिनेटली आपको ये सारी चीज़ें देखनी चाहिए। तो ये था इसका एक माइक्रोफोन टेस्टिंग boAt Airdopes 190 का।
तो डेफिनेटली ये जो tws है वो मेरी तरफ से रिकमेंडेड रहेगा। ओवरऑल जो है मुझे ये tws काफ़ी अच्छा लगा है, बेस भी काफ़ी अच्छा है, क्लैरिटी भी काफ़ी अच्छी आती है, साथ में इसका गेमिंग मोड भी काफ़ी अच्छे तरीके से काम करता है। माइक्रोफोन मुझे इसका अच्छा लगा है। डेफिनेटली गेमिंग के मामले में जो tws है काफ़ी अच्छा निकल करके तो आता ही है, लेकिन यहाँ पे आप इसमें मूवीज़ भी देख सकते हैं, गाने भी सुन सकते हैं, जो कि मुझे काफ़ी अच्छी चीज़ लगी इस tws के बारे में। इस प्राइस पॉइंट पे ये जो R G B L E Ds है वो थोड़े से यहाँ पे हट के और थोड़े से डिफरेंट फील कराते हैं। इसका लिंक जो है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। यहाँ पे आप CashKaro को भी डाउनलोड करना मत भूलिएगा, क्योंकि यहाँ पे आपको ऐसे ही tws के अंदर जो है काफ़ी ज़्यादा तगड़े कैशबैक्स भी देखने को मिलने वाले हैं। और साथ में यहाँ पे अगर आप TU25 code use करते हैं तो आपको एक्स्ट्रा बोनस कैशबैक भी मिलेगा। बाकी इतना था इस वीडियो में। आपका इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।